Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हमारे पास एक नया क्वेश्चन है, ठीक है। अब हम सभी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कर रहे हैं। इससे पहले हमने लॉन्ग जितने भी हमारे थे वो हमने सब कर लिए हैं, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की। तो सबसे पहले क्वेश्चन है आठवां। इससे पहले हमने सात तक कंप्लीट कर लिए, अगर आपने नहीं देखे तो उनको देख लीजिए जाके, उसके बाद ये पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो कह रहा है विषम, ठीक है, विषम नाभिकीय द्विपरमाणु, द्विपरमाणु होंगे, ठीक है। परमाणु अणुओं जैसे सीओ और एनओ के आणविक आणविक ऑर्बिटल आणविक ऑर्बिटल आरेख खींचिए, ठीक है। आपको द्विपरमाणु द्विपरमाणु दे देगा, ठीक है, जिनके नाभिक कैसे होंगे, विषम, ठीक है। अणुओं दो दे रखे हैं आपको, CO2, CO और NO, इनके आपको आणविक ऑर्बिटल आरेख खींचने हैं। तो किस तरह से खींचेंगे, कह रहा है draw the molecular orbital diagram for the hetero heterocyclic diatomic molecule जैसे CO and NO, ये दो आपको दे रखे हैं, इनका ही आपको आरेख खींचना है, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे खींचेंगे। इससे पहले हमने इनको अच्छे से पढ़ लिया है, अगर आपने इसके बारे में नहीं जानते तो पहले लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ लीजिए, उसके बाद आप यहाँ पर आइए तो अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। चलिए CO और आपको दे रखा है NO, CO NO, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे CO की, ठीक है। कार्बन तथा ऑक्सीजन में क्रमशः छः तथा आठ, यानी कि कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है आपका छः और ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है आठ। तो यही आपके क्या कहलाते हैं, इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं, ठीक है। तो छः आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। इस प्रकार CO अणु में कुल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके, चौदह। कितने हो जाएंगे ये, चौदह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे आपके, ठीक ठीक है, चौदह इलेक्ट्रॉन होते हैं। यह चौदह इलेक्ट्रॉन क्या विभिन्न आणविक ऑर्बिटल में भिन्न व्यवस्था के अनुसार व्यवस्थित होते हैं। तो इनकी व्यवस्था किस तरह से होती है, कुछ इस तरह से होती है, ठीक है। इसको हम अभी पढ़ेंगे नीचे। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दे रखा है, ठीक है, CO का, ठीक है, CO का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये इससे हम निकालते हैं। तो ये आपको दे रखा है sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star, यहाँ पर स्टार होगा, ठीक है, sigma star two S two, ये प्लस नहीं है, और sigma two P Z square, two P X square बराबर two P two P Y square, ठीक है। ये आपका क्या है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है किसका, मॉलिक्यूल का, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से स्पष्ट है कि अगर हम बात करें कार्बन और ऑक्सीजन की, तो इसमें कार्बन का और ऑक्सीजन का सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास परमाणु क्रमांक छः, तो कितना हो जाएगा इसका one S two, two S two और टू पी आपका कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है, जिसमें कि टू पी में आपके दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक।
एक आपका पी एक्स में होगा, दूसरा कहाँ होगा, पी वाई में। तो इसको लिख दो पी एक्स और इसको हमने लिख दिया पी वाई, और पी जेड आपका कैसा होता है, एम्प्टी होता है, ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। ये आपका क्या होता है, एस होता है, ये आपका वन एस होता है, ठीक है, जिसमें आपके एक एक दो दो इलेक्ट्रॉन है, वन एस टू एस और ये टू पी हो जाएगा। इधर अगर हम बात करें ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका one S two, two S two और टू पी आपका कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक। जहाँ पी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चार इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, वन टू थ्री और फोर, और ये आपका एस हो जाएगा वन टू और ये आपका वन एस हो जाएगा, ठीक, वन एस टू एस और टू पी। तो ये आपका हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक। अब ये क्या करते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल परमाणुओं के कक्षकों से मिलकर, यानी कि परमाणुओं के कक्षकों से मिलकर जो बनता है उसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसका सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे लास्ट वाले सेल की, ठीक है। सबसे बाद में पीछे कौन सा हमारा कक्षक है, वो कक्षक आपस में मिलकर क्या, क्या बनाते हैं, एक हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कहलाता है आणविक कक्षक, क्या कहलाता है, ये जो बनता है वो हमारा कहलाता है आणविक कक्षक, ठीक है। एक परमाणु हमारा कौन सा है, कार्बन का, दूसरा कौन सा है आपके पास, ऑक्सीजन का। ये दोनों परमाणु के कक्षक मिलकर क्या बनाएंगे, आणविक कक्षक बनाएंगे, ठीक है। जहां पर ये आपको दिख रहा है पाई सिग्मा, ये किसको डिनोट कर, डिनोट करते हैं, ये आणविक कक्षक को डिनोट करते हैं, ठीक है, आणविक कक्षक ये बताते हैं आणविक कक्षक, ठीक है, पाई और सिग्मा। जैसे आ, हम पढ़ते हैं एस पी और डी, ये परमाणु के कक्षक को बताते हैं, और ये क्या बताते हैं, आणविक कक्षक को, ठीक है। ये पी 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 पी, ये क्या है आपका परमाणु कक्षक, ये क्या है, ये भी परमाणु कक्षक है। ये आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, पाई टू पी एक्स और टू पी वाई, और ये क्या हो जाएगा सिग्मा टू पी जेड। तो ये इनमें हमारे देखो कितने इलेक्ट्रॉन है कार्बन के पर, बाहरी कोश में, एक दो, यहाँ पर ये गलत लिखा है, ठीक, यहाँ पर यहाँ पर आपके कार्बन के बाहरी कोश में यानी कि पी वाले कोश में अभी कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, केवल दो इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन नहीं होगा आपका, ये इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, केवल कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, एक दो। ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन के पी में कितने आ रहे थे आपके, चार इलेक्ट्रॉन आ रहे थे, ठीक है, टू पी फोर होता है इसका। तो एक इलेक्ट्रॉन, दो, तीन और ये चार, इसका ये सही बना हुआ है, ठीक है। अब देखो होता क्या है, ये ये इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इन इलेक्ट्रॉनों के साथ में ओवरलैप कर कर जाते हैं, ठीक है। ये वाला इलेक्ट्रॉन एक जाएगा आपका यहाँ पर और इसका एक दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएगा, ठीक है। इसी तरह से इसका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन एक यहाँ जाएगा यहाँ पर और इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन एक यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ये कितने दो ऑर्बिटल बन गए, ठीक है, सी ओ के यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड का ये दो ऑर्बिटल बन गए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं बचा हुआ है, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं, दो इलेक्ट्रॉन। तो ये कहाँ जाएंगे, इससे ऊपर वाले अधिक ऊर्जा वाले कक्षक में पहुंच जाएंगे ये, ठीक है। तो ये कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके, दो यहाँ से मिले थे और आपको चार यहाँ से मिले थे, कितने हो गए, छः, दो दो चार और दो छः। अब देखो ये ये जो रेखा दर्शाते हैं ये आपकी बताती एनर्जी लेवल को, एनर्जी लेवल, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों हमारे जो एटम्स हैं वो कैसे हैं, समान ऊर्जा के। इससे नीचे वाले जो भी होते हैं हमारे जितने आपके ऑर्बिटल बनते हैं, ठीक है, वो आपके कैसे होते हैं, बॉन्डिंग के। कैसे होते हैं, बॉन्डिंग के ऑर्बिटल, ठीक है, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन आपके बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो तीन हमें किस, किसके मिल गए, बॉन्डिंग के ऑर्बिटल हमें तीन प्राप्त हुए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसके बाद आता है टू एस, ये था टू पी का, ठीक है, कार्बन का और ऑक्सीजन का। अब हम देखते हैं कार्बन का टू एस का, ठीक है। तो इसमें कितने थे आपके टू एस टू, और इधर ऑक्सीजन के टू एस वाले में कितने थे, इसमें भी आपके टू एस टू थे, ठीक है। तो एक कार्बन का टू एस वाला और एक ऑक्सीजन का टू एस वाला, ये दोनों आपस में मिलकर कितने बनाएंगे, समान ऊर्जा के उतने ही ऑर्बिटल बनाएंगे जितने की आपस में अतिव्यापन करेंगे। एक ऑर्बिटल ये, एक ऑर्बिटल ये, तो दो ही बनाएंगे, एक ये बनेगा, एक आपका ये बनेगा। एक इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ से जाएगा और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे एस का जाएगा, ठीक है। तो ये भर गए। अब कहाँ जाएंगे, जो बचे हुए एक एक इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ चले जाएंगे, आपके एंटी बॉन्डिंग में। कहाँ चले जाएंगे, एंटी बॉन्डिंग में। ये आपके इलेक्ट्रॉन होते हैं एंटी बॉन्डिंग के, ठीक है। ठीक, तो ये आपको ध्यान रखना है। दो परमाणुओं के समान ऊर्जा के ऑर्बिटल मिलकर उतने ही ऑर्बिटल बनाते हैं जितने की अतिव्यापन में भाग लेते हैं। तो यहाँ पर एक टू एस का है, दूसरा ये टू एस का है, तो केवल कितने बनेंगे, दो ही आणविक कक्षक बनेंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है, दो ही बनेंगे, दो ही भाग ले रहे हैं तो दो ही बनेंगे। ये आपका हो गया टू एस का। इसी तरह से आपको वन एस का निकालना है, ठीक है। तो कार्बन के भी वन एस में आपका कितना इलेक्ट्रॉन था, दो, इसका कितना था वन एस टू, और इसका ऑक्सीजन का भी कितना था, इसका भी वन एस टू था। तो इसका एक एस और इसका एक एस, ये दोनों मिलकर समान क्या बनाएंगे, दो ही आणविक ऑर्बिटल बना लेंगे, ठीक है। इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ जाएगा, बचा हुआ इलेक्ट्रॉन इसका एक यहाँ और इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ चला जाएगा, ठीक है। इसको कहते हैं anti bonding molecular A B M O orbital, और इस वाले को कहते हैं हम सॉरी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, यानी कि ये बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो कैसे होते हैं हमारे एंटी बॉन्डिंग के। जब हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे, ठीक है, जब हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन हम काउंट करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि इनके बीच में बॉन्ड ऑर्डर क्या है, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, ठीक है, ठीक है। तो ये बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए हमें सूत्र लगाना होगा, ठीक है, N B minus N A upon two. N B ये होंगे आपके बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जितने हमने नीचे भरे हैं, इस एनर्जी लेवल के नीचे जितने भी इलेक्ट्रॉन भरे हैं आपने, वो गिन के यहाँ लिखने पड़ेंगे, minus N A anti bonding. जितने भी एनर्जी लेवल के ऊपर आपने इलेक्ट्रॉन भरे हैं वो यहाँ पर लिखने होंगे, ठीक है। तभी हमें पता चल जाएगा कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में कितने बॉन्ड बनेंगे, दो बॉन्ड बनेंगे या तीन बॉन्ड बनेंगे या ढाई बॉन्ड बनेगा, ठीक है। बॉन्डिंग फ्रैक्शनल में भी हो सकता है, ठीक है। तो।
आपको केवल पढ़ना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कह रहा है एनबी में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है आपकी, दस, ठीक है, और एनए में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है आपकी, चार। चलिए देखते हैं क्या ये सही है। एनबी में दस और एनए में चार, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एनबी, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, एनबी नॉन बॉन्डिंग के, ठीक, दो और दो चार और दो छः, दो आठ, दो दस, ठीक है, तो ये आपके हो गए दस इलेक्ट्रॉन। तो एनबी में दस हो गए आपके, और एनए में कितने हो जाएंगे, दो और दो चार, बस चार ही होंगे आपके एनए में, ठीक है। तो दस माइनस चार कर देंगे, दस माइनस चार बटे दो, N B minus N A upon two, ये वाला फार्मूला लगाना है। एन बी में कितने हो गए आपके, दस इलेक्ट्रॉन, और एन ए में कितने हो जाएंगे आपके, चार इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ठीक है। और सूत्र क्या होता है आपका, बॉन्ड ऑर्डर वाला सूत्र होता है आपके पास बी ओ, ठीक है, या आप एक बटे दो कर सकते हो N B minus N A से, ठीक है, या आप लिख सकते हो बी ओ बराबर क्या हो जाएगा आपका, N B minus N A upon two, ठीक है, तब भी यही आ जाएगा, ठीक। एन बी में कितने थे आपके, दस इलेक्ट्रॉन थे, और एन ए में कितने थे, चार इलेक्ट्रॉन बटे दो, तो कितना आ जाएगा यहाँ से, छः बटे दो, इससे जब डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ से, तीन आ जाएगा, ठीक है। यानी कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में कितना बॉन्ड बनेगा, तीन बॉन्ड बनेंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। यहाँ से आपको बॉन्ड ऑर्डर निकल जाता है कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में कितने बॉन्ड बनेंगे, तो यहाँ से आप निकाल लोगे, आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना है, उसके बाद आणविक ऑर्बिटल बनाना है एनबी में और एनए के इलेक्ट्रॉन गिन लेना है, फार्मूला लगा देना है बी ओ बराबर N B minus N A upon two, काट पीट के आपका जो भी आएगा वो क्या आ जाएगा, दो परमाणु के बीच में बना बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा, ठीक है, कितने बॉन्ड यहाँ पर लगेंगे यही बताता है बॉन्ड ऑर्डर। ओके, चलिए आगे कह रहा है, चूंकि कह रहा बंध क्रम का मान धनात्मक है, कैसा है, जो हमारा अभी आया था थ्री वो कैसा आया था, प्लस का आया था, ठीक है, अतः यह एक कैसा होगा, स्थायी अणु होगा, ठीक है, स्टेबल मॉलिक्यूल होगा। कह रहा चूंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या शून्य है, अभी हमने देखा था जो हमारे ये भरे हुए थे, जितने भी आणविक ऑर्बिटल भरे हुए थे वो पूरी तरह से कैसे थे, फुली भरे हुए थे, ठीक है, कि कोई भी ऐसा ऑर्बिटल नहीं था जिसमें एक इलेक्ट्रॉन हो। जब फुली भरे होते हैं तो उसमें क्या होता है, वह आपका कैसा होता है, अनुचुंबकीय होता है, कैसा हो जाता है, अनुचुंबकीय हो जाता है, ठीक है। तो ये कैसा होगा आपका सीओ का मॉलिक्यूल अनुचुंबकीय हो जाएगा, ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं एनओ की, ठीक है, एनओ मॉलिक्यूल कह रहा है नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन परमाणु में क्रमशः सात और आठ कितने होते हैं, सात और आठ इलेक्ट्रॉन, तो ये सात प्लस आठ बराबर कितने हो जाएंगे आपके, पंद्रह हो जाएंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है।
इस प्रकार एनओ अणु में कुल मिलाकर कितने इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, पंद्रह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। और पंद्रह इलेक्ट्रॉन क्या कह रहा है, विभिन्न आणविक ऑर्बिटलों में क्रमशः निम्न प्रकार वितरित होंगे। ये आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसका, मॉलिक्यूल का, ठीक है। मॉलिक्यूल हमारे पास कौन सा है, एनओ, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये हो जाएगा। ये कुछ नहीं होता, जैसे हम इलेक्ट्रॉन भरते हैं इसमें, ये बस इनको ही हम क्रम से लिख लिख देते हैं और वही क्या हो जाता है आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। ओ सॉरी, तो अभी हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे। पहले हम इलेक्ट्रॉनों को इसमें फिल कर लेते हैं, ठीक है। ये है आपके पास, और हम जब भरेंगे तो बिल्कुल आपका यही आ जाएगा, ठीक है। आप आसानी से इसको भर सकते हो। देखना, एनओ अणु का ऊर्जा कल आरेख नीचे दिखाया गया है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है, इसी को हम देखेंगे भी। निम्नांकित चित्र से स्पष्ट है कि एनओ अणु में दस बंधित तथा पंद्रह प्रतिबंधित इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। बस यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, दस बंधित और पंद्रह नहीं, दस में कितने बचे, पाँच बचेंगे, तो कितने हो जाएंगे यहाँ पर, पाँच प्रतिबंधित हो जाएंगे, ठीक है। पाँच एंटी बॉन्डिंग में होंगे आपके एनर्जी लेवल से ऊपर जितने भी काउंट करोगे आपको कितने इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, पाँच इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, और ये दस आपको कहाँ मिलेंगे, एनर्जी लेवल से नीचे मिलेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, यहाँ पंद्रह नहीं होगा, कितने होंगे, पाँच इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, प्रतिबंधित में। तो देखो सबसे पहले क्या करना है आपको, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना होता है। ये मान लो आपका किसका है, नाइट्रोजन का, इसका कितना होता है one S two, two S two, और ये आपका कितना हो जाएगा टू पी थ्री। ये आपका क्या आ गया, ऑक्सीजन का मान लो, ठीक है, मान लो है वन एस टू, और ये आपका हो जाएगा टू एस टू, और ये आपका क्या हो जाएगा टू पी फोर हो जाएगा। तो पी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, वन टू थ्री और फोर। ये आपका टू एस हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन, ये आपका क्या हो जाएगा वन एस हो जाएगा। ठीक इसी तरह से अगर हम यहाँ पी की बात करें तो पी में आपको कितने इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, तीन इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। एस में आपके दो इलेक्ट्रॉन और वन एस में आपके कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक, वन एस टू एस और ये टू पी हो गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे बाहरी सेल, बाहरी सेल हमारी ये है, इसमें हम पहले किसको लेंगे, पी ऑर्बिटल को। इसका भी हम क्या लेंगे, इसका भी पी ऑर्बिटल लेंगे, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, ऑक्सीजन का पी ऑर्बिटल टू पी, और ये आपका किसका हो जाएगा, ये आपका कार्बन का, कार्बन नाइट्रोजन का पी ऑर्बिटल हो जाएगा, ठीक है। तो नाइट्रोजन के पी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन, और ऑक्सीजन के पी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है। अब देखो ये हमने क्या करा, ऊर्जा लेवल खींच लिया, ठीक है। तो सबसे पहले एक इलेक्ट्रॉन इसका आएगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा, ठीक, दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका आएगा और तीसरा इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ पर आएगा, कितने हो गए, चार इलेक्ट्रॉन। इसमें अभी एक इसका और इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है, ये यहाँ पहुँच जाएगा और इसका ये थर्ड वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँच जाएगा। कितने हो गए आपके, छः इलेक्ट्रॉन भर गए, जिसमें तीन यहाँ से और तीन यहाँ से, यहाँ कितना बच गया, एक इलेक्ट्रॉन बच गया। तो यहाँ हमारे पास सब ऑर्बिटल नहीं बचे हुए तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा आपका ऊपर। लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी, जब आप चौदह इलेक्ट्रॉन से ऊपर वाला मॉलिक्यूलर और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाओगे तो उसमें क्या होगा, ये जो दो दो आ, मतलब सब ऑर्बिटल थे या दो ऑर्बिटल थे, ठीक है, ये कहाँ थे, नीचे थे और ये कहाँ था, ऊपर था। लेकिन जब आप चौदह से ऊपर इलेक्ट्रॉन को बनाओगे, ठीक है, पंद्रह इलेक्ट्रॉन या सोलह इलेक्ट्रॉन कहाँ तक, बीस इलेक्ट्रॉन तक, तब आपका क्या होगा, ये एक बॉक्स जो है यानी कि ये कक्षक जो है वो नीचे आ जाएगा और ये दो कक्षक आपके ऊपर पहुंच जाएंगे। ये आपको ध्यान रखना है। चौदह तक क्या होगा, चौदह तक ये ऊपर रहेगा, ये दोनों नीचे रहेंगे। चौदह के बाद चाहे आप पंद्रह का बनाओ चाहे आप बीस का बनाओ, तो उसमें ये दो ऑर्बिटल आपके ऊपर पहुंच जाएंगे और ये आपका नीचे आ जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो एंटी बॉन्डिंग में कितना पहुंच गया, एक आपका इलेक्ट्रॉन बचा हुआ कहाँ पहुंच गया, आपका एंटी बॉन्डिंग में पहुंच गया, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपका सिग्मा टू पी जेड, और ये आपका क्या हो जाएगा पाई टू पी एक्स, और ये हो जाएगा आपका पाई टू पी वाई। ये क्या हो जाएगा आपका पाई स्टार टू पी एक्स, और ये आपका हो जाएगा pi star two P Y, ये आपका हो जाएगा sigma star two P Z, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये जो पाई होता है, पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई, इनकी ऊर्जा लगभग समान होती है, ठीक है। पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, ये समान ऊर्जा के होते हैं लगभग, ठीक है। तो इनके बीच में जो आपको ये समान ऊर्जा वाला चिन्ह जरूर दर्शाना है, यानी कि ये दोनों की एनर्जी एक दूसरे के बराबर होती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा एस, ठीक है। एक, एक आपका नाइट्रोजन का होगा, दूसरा किसका होगा, ऑक्सीजन का। ये नाइट्रोजन का टू एस है, ये किसका है, ऑक्सीजन का टू एस है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके नाइट्रोजन के टू एस में कितने इलेक्ट्रॉन थे आपके, दो इलेक्ट्रॉन, इसमें भी आपके कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो। अब ये दो ऑर्बिटल मिलकर दो ही आणविक ऑर्बिटल का निर्माण करेंगे, ठीक है, एक दो। तो इसका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, उसके बाद दूसरा एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, इसका एक इलेक्ट्रॉन इसमें जाएगा, दूसरा इसका एक इलेक्ट्रॉन इसमें जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा सिग्मा टू एस, ये हो जाएगा आपका sigma star two S two, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन आपके भरे हुए हैं, ठीक। तो ये हो गया आपका एस ऑर्बिटल टू एस। अब हम वन एस की बात करें, वन एस में क्या होगा भाई, वन एस में भी आपका, वन एस में भी आपके कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया वन एस, इसमें दो इलेक्ट्रॉन और इसमें दो इलेक्ट्रॉन। कितने ऑर्बिटल हैं हमारे पास, दो ही, दो ऑर्बिटल हैं, ठीक है। तो ये दो ऑर्बिटल मिलकर दो आणविक ऑर्बिटल का निर्माण करेंगे। एक इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ जाएगा, इसका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा और इसका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन आपका कहाँ पहुँच जाएगा, ऊपर पहुँच जाएगा, ठीक है, एंटी बॉन्डिंग में। ए बी एम ओ, ये आपका कैसा होता है, बी एम ओ, ठीक है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ये नाइट्रोजन का एटम है, ये किसका हो जाएगा आपका ऑक्सीजन का। तो इसको हम क्या कहेंगे, ये आपका हो जाएगा वन एस टू, ये हो जाएगा सिग्मा स्टार वन एस टू हो जाएगा आपका ये, ठीक है। अब अगर आप इसी को अरेंज कर दोगे क्रम से तो वही क्या हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, ठीक है, किसी मॉलिक्यूल का। यहाँ पर क्या है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो सबसे पहले आपको ये लिख देना है सिग्मा वन एस टू, उसके बाद आएगा आपका सिग्मा स्टार वन एस टू, उसके बाद ऊपर क्या पड़ा हुआ है, ये टू एस वाला आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा आपका टू एस वाला आ जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका sorry sigma two S two, उसके बाद आ जाएगा आपका सिग्मा स्टार टू एस टू। उसके बाद हमने इलेक्ट्रॉन कहाँ भरे थे, ये देखो यहाँ तक हो गए सिग्मा स्टार टू एस टू। उसके बाद हमने भरा था सिग्मा टू पी जेड, फिर आएगा यहाँ पर सिग्मा टू पी जेड, और ये आपका था पाई टू पी एक्स, ये आपका था पाई टू पी वाई, और ये आपका क्या था पाई स्टार टू पी एक्स। तो यहाँ कहाँ तक आ गया सिग्मा टू पी जेड और pi pi two P X, pi two P Y, pi star two P Z. तो यहाँ तक हमें लिखना होगा। तो वही क्या हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा, ठीक है। ये जैसे ऊपर आपको दे रखा है, देखो ये यहाँ देखो ये हो गया, ठीक है, sigma one S two, sigma star two S two, sigma two S two और सिग्मा स्टार टू एस टू, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा आपका सिग्मा टू पी जेड, क्या है sigma two P Z square, दो इलेक्ट्रॉन थे। उसके बाद था क्या पाई टू पी एक्स, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन थे, ये बराबर किसके था पाई टू पी वाई के, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन थे। और एंटी बॉन्डिंग में क्या था हमारा जेड था, जिस जिसमें आपके कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन, ओ सॉरी एक इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो ये आपका क्या हो गया इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब हम इसके बॉन्ड ऑर्डर की बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर में आपको क्या करना होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, जिन पे स्टार नहीं लगा होता है वो आपके कैसे होते हैं, जिन पे एस नहीं लगा होता है, ठीक है, वो आपके कैसे होते हैं बॉन्डिंग के, क्या होते हैं बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन होते हैं। और जिन पे स्टार लगा होता है वो कैसे होते हैं एंटी बॉन्डिंग के। तो आपको बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन गिन लेने हैं और एंटी बॉन्डिंग के गिन लेने। तो बॉन्डिंग में कितने हो जाएंगे, दो और दो चार और दो छः और दो आठ और दो दस, कितने हो गए आपके बॉन्डिंग में दस। एंटी बॉन्डिंग की बात करें तो कितने हो जाएंगे, दो यहाँ से दो ये चार और एक ये, कितने हो गए पाँच। तो एंटी बॉन्डिंग में कितने हो गए आपके पाँच, ये आपको ध्यान रखना, बी दस और ए बराबर पाँच। अभी हम क्या करेंगे इसके बीच में, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे, यानी कि कितने बंध इनके बीच में बनेंगे वो हमें निकालना है।
तो यहाँ पर देखो कह रहा है बंध क्रम, यानी कि बॉन्ड ऑर्डर की अगर हम बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है आपका, N B minus N A upon two. जहाँ हमने बी में देखा था कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे थे आपके दस, बी में कितने थे दस और ए में कितने थे पाँच बटे दो, कितना आ जाएगा पाँच बटे दो बराबर कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो हम कह सकते हैं कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में कितना बॉन्ड होता है ढाई, यानी कि टू पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आ जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव बॉन्ड ऑर्डर किसके बीच में, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में, ठीक है। यानी कि NO का बंध क्रम N2 तथा O2 के बंध क्रम का मध्यवर्ती है, किसके मध्यवर्ती है, NO का जो बॉन्ड ऑर्डर होगा वो किसके मध्यवर्ती है, N2 के और O2 के। यानी कि N2 की अगर हम बात करें तो N2 के बीच में कितना बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है। ऑक्सीजन के बीच में अगर हम बात करें तो कितना होता है, इनके बीच में डबल बॉन्ड होता है। लेकिन यहाँ पर हमने क्या लिखा है NO, तो NO के बीच की अगर हम बात करें तो इसमें कितना है आपका 2.5, यानी कि ढाई, ठीक है। कितना बॉन्ड ऑर्डर है 2.5, तो इन दोनों के बीच का है ये NO वाला बॉन्ड ऑर्डर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अतः कह रहा है नाइट्रोजन से कम तथा ऑक्सीजन से अधिक स्थायी होता है। कैसा होगा आपका, नाइट्रोजन से तो कम स्थायी होगा लेकिन ऑक्सीजन से कैसा होगा, अधिक स्थायी होगा। यानी कि नाइट्रोजन में बॉन्ड ऑर्डर थ्री है और ऑक्सीजन में कितना दो, तो इससे तो कम स्थायी होगा लेकिन इस वाले से ये अधिक स्थायी होगा NO का मॉलिक्यूल, ठीक है। क्योंकि इसमें एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, अतः यह कैसा होगा, जहाँ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वहाँ आपका कैसा हो जाएगा, अचुंबकीय हो जाएगा, ठीक है, अनुचुंबकीय प्रकृति का हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी आपकी, अनुचुंबकीय प्रकृति कैसी हो जाएगी, अनुचुंबकीय, ठीक है। तो ये तो था आपका आज का क्वेश्चन। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें जिससे कि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। साथ ही बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ लिंक पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा किसी भी वीडियो का आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप किसी भी वीडियो का पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thank you.